हाई गाईज, वेलकम बाक तो मैं चैनल, मैं बहुत दिन बाद यूट्यूब में आ रहे हूँ, I am so happy guys और मैंने इतने दिन का ब्रेक कभी भी नहीं लिया है, like 3 months मैंने यूट्यूब में कोई भी विडियो अपलोड नहीं किया है बहुत बड़ी स्टोडी है, मुझे जब करेज मिलेगा तो मैं आप लोगे साथ शेयर करूंगी लेकिन अभी मुझे नहीं लगता कि ये सही टाइम है सब कुछ शेयर करने का अगर आप लोग मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं करते हो तो गो फॉलो मी देर, मैं कुछ-कुछ चीज़े वहाँ पर शेयर किया हूँ क्यों मैंने इतना बड़ा सा ग्रे गैप लिया था और अभी मैं मिडल ओफ दा शिफ्टिंग में हूँ करते हो बहुत जल्दी मैं प्रॉपर बैकड्रॉप प्रॉपर लाइटिंग के साथ वीडियो लाओंगी बाट मेरे लिए वीडियो अप्लोड करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था विककॉज आए वांट तू आफ्टर लॉंग टाइम आज रहली वांट तू एनिवेज तो विडियो को शुरू करते हूँ आईस अगर आप लोग मुझे इस्टेग्राम में फॉलो नहीं करते हो तो इस्टेग्राम में मैं आप लोग उसे पूछते हूँ कि आप कौन सा वीडियो देखना प्रेफर करोगे मैं फॉर्स ताम् जो वीडियो डालने बाली हो after अफेर अफ्र ब्रेक तो मैने दो प्शन डाला था मैंने क्यो लॉरियो पारिस सेरंस का जो विडियो थाbene क्लाइबरेशन कर दिया वह वीडियो या फिर मैं यूट्यूब का जो एड्स है उसके बारे में कुछ बात करने वाली थी तो यह दो ऑप्षिन मैं आप लोगों को दिया था आप लोगोंने सेलेक्ट किया यूट्यूब एड्स तो आज का वीडियो वही होने वाला है तो 2016 से जब से मैंने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है तब सी यह बात बता रहे हूं आजकल हम सब लोग बात करें बॉड़ी पॉजिविटीविटी आपका जो स्किन कलर है वो पर्फेक्ट है मैं यह आल्वेस बताते रहते हूं लेकिन यूट्यूब एड्स ना यह एग्जांपल डालते रहूंगी स्क्रीन शॉट डालते रहूंगी मैं किस बारे में बात करें तो आप लोगों को समझ में आएगा यह यूट्यूब आप्स आल्वेस प्रमोट करता है So guys मेरा जो दूसरा पॉइंट है इसके बारे में मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया था like fake, celebrity, promoting, fairness, cream and all that shit, bullshit जो खाने की चीज होता है आप पतले हो जाओगे, आप मोटे हो जाओगे यह वो यह जो so-called celebrities है I can take their name but I don't want to लेकिन मैं आपको कुछ example दिखाने वाली हूँ कि यह लोग ही अपने Instagram में जाके body positivity के बारे में बात करता है, black life matter के बारे में बात करता है, twitter पे जाके बात करते है और यही लोग अपने Photoshop के साथ, अपने Face के साथ इतना जादा करते हैं, कभी यह लोग darker skin बन जाते हैं, कभी यह लोग lighter skin बन जाते हैं, कभी इनका nose इतना सा पतला होता है, कभी इनका Face इतना सा पतला होता है I just can't understand, don't understand कि यह celebrity लोगों का problem क्या है, क्योंकि मैं तो कोई celebrity नहीं हूँ, मुझे यह YouTube वीडियो करने में मुझे कोई पैसा भी नहीं मिलेगा लेकिन उनों के पास इतना सारा पैसा है, इतना सारा influence है, इतने सारे लोग उनको follow करते हैं, फिर भी वो लोग fake cheese promote करने में जादा खुद को खुशी लाए, वो लोग खुश हो जाते हैं, fake cheese promote करने में, fake Instagram post, fake product placement and all that, I don't really like this kind of celebrities, I will show few of the example right now on the screen, can you see that, can you see that, can you see the picture difference, किसे picture मे ये लोग dark बन जाता है, किसी picture में ये लोग fair बन जाता है, किसी picture में इनका nose बिलकुल normal लगता है, किसी picture में photoshop वाला nose होता है, I really don't understand and YouTube भी इनका videos बहुत जादा प्रोमोट करता है, I don't understand, ये लोग कैसे ही सब करते हैं, मुझे ये लोग natural लगती ही नहीं है, next point होगा, वो है कि मैंने बहुत सरा celebrity को देखा है, जादा करके सारा आली खान का YouTube, मैंने YouTube वीडियो देखा था, उनका एक interview जहाँ पर वो जाके बोलती है, कि if you can't change yourself, world कभी आप लोगे लिए change नहीं होगा, जो statement बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया है, but आप लोग किसली हो, आप लोग इतना बड़ा सा celebrity बना के रखते हो, हमारे इंडिया में आप लोगों का जो महत्वे है, बहुत जादा है, मैं मानती हूँ कि अगर आप खुद को ट्रस्ट नहीं करोगे, तो दुनिया में किसी को नहीं ट्रस्ट करते है, दुनिया आपके लिए नहीं है, यह वो बुल्शि फिरनेस वाला glow मिल जाएगा, brightening skin मिल जाएगा, कुछ नहीं होता है, सब कुछ भुल्शिट है, मैंने खुद ट्राइ किया है, गार्नियर का और मैंने Instagram stories में भी दिया है, कि गार्नियर का जो sheet mask है, उससे जादा गंदा sheet mask मैंने दुनिया में नहीं यूज़ किया है, सौरी अगर आपको अच्छा लगता है साड़ा अलिखान का प्रोमोटिंग प्रडाक्ट या फिर गार्णियर का शीट मास्क अप्लोड के लिए बहुत अच्छे से सूट करता है इस नॉट माइ प्रोब्लम बट मेरे लिए बिल्कुल अच्छा नहीं लगा इसना लगा कि उनका जो statement है उनका जो product का प्रोमोशन है वो बहुत unnecessary है इसलिए मैंने बताना जरूरी समझा इन इस वीडियो और मैंने इस वीडियो में कोई में makeup नहीं किया है you can see everything on my face anyways guys तो next point के तरफ चलते है जो next point होगा वो मैं बहुत दिन से लिए बच्पन से बही के बात सोचती हूँ लेकिन कभी मैं बोला नहीं अपने YouTube वीडियो में लेकिन मैंने always देखा है कि Bollywood का जो background dancers होते है वो always white होता है ये Bollywood को like white लोगों से क्या obsession है I seriously don't understand इंडिया में इतने अच्छे अच्छे dancers मिल जाएगा है अगर आप D.I.D. का audition देखोगे या फिर super dancer या फिर बहुत साड़ा लेकि मैं dancing reality shows follow करती थी पहले अभी इतना सदा नहीं follow करती हूँ लेकिन मैं देखती थी कि वहाँ पर इतना साड़ा talented लड़की लड़के everyone आपको मिल जाएगा लेकिन Bollywood का obsession है वही गोडी लड़कियों से जो कि विदेश से आएगा और मकमर लटक मटक के यह सब करेगा मुझे समझ में नहीं आता white background के साथ background dancers के साथ Bollywood का obsession है जबकि आपको इंडिया में इतना साड़ा अच्छा अच्छा talented लोग मिल जाएगे जिनको पैसो के भी जरूरत है और इंडिया को आगे ले जाने के लिए उनको chance देने की बहुत साथ जरूरत है मुझे पता नहीं क्यों Bollywood always promote करते है white लड़कियों को यह obsession क्या है I seriously don't understand मेरा जो last point है guys वो है कि YouTubers हमारा जो अपना influencer जो अपने आपको YouTubers बताते हैं उनको क्या problem है मैं ये बात पिछले 3-4 साल से बता रही हूँ मुझे YouTube में success बिल्कुल नहीं मिला है लेकिन guys मैं आपको एक बात बता सकती हूँ please go check out my channel मैंने कभी भी fairness product का promotion नहीं किया है और यही लोग जाके Twitter में लिखेंगे black life matter no it's not matter for you because you don't understand the sensitivity of this matter because आप लोग fairness cream promote करते हो why you need to be fair why you need to be fair just explain me this मुझे ये समझ में नहीं आता जब लोग मुझे कहते हैं कि आप तो कितने गोडी हो आपको क्या पता मुझे ये पता नहीं लगता कि मैं गोडी हूँ लेकिन मेरी पास बाल नहीं है मेरी पास perfect figure नहीं है सब के पास कुछ ना कुछ कमी रहता है अगर आप लोग confident होगे ये अलग बात है क्योंकि influence जो लोग करते हैं मुझे ऐसा लगता है कि यूट्यूबर्स को थोड़ा से responsibility लेना चाहिए मुझे ऐसा लगता है कि आजकर बहुत सारे beauty influencers जादा करके बहुत रोबोटिक बन गया है वो लोग make-up करते करते ऐसा हो गया है कि उन लोगों को कोई फरक ही नहीं पड़ता कि दुनिया में क्या चल रहा है और लोगों को positive like मेरे पास जब influence है मुझे अगर 30,000, 40,000, 1,000,000,000,000,000 लोग देख रहे मुझे ऐसा लगता है कि मुझे उन लोग को influence करना चाहिए मेरे आवाज उन लोग के पास पहुचाना चाहिए मैं always अपने platform को अपनी like thoughts share करने के लिए ही बनाया था और मैं आज भी वही कर रही हूँ मैं आपको example दिखाऊंगी अभी बहुत सारा example मैं दिखाने पाले हूँ आपको screenshot के बाद मैं screenshot डालते रहूँगी यही यूट्यूबर्स promote करते हैं यह फुद्धू fairness वीडियो और उनको views कितने बिलते हैं वो भी देखाऊ और यूट्यूब ads में भी वो सब कुछ promote करता है मैंने जो भी आपको इस वीडियो में mention किया है यूट्यूब always promote करता है वो सारे के सारे चीज मुझे पता नहीं क्यों यह सब चीज promote हो रही है 2020 में हम लोग ऐसे बिल्कुल गंदे वाले pandemic में खरे हुए है मुझे लगता है कि सबको अच्छा काम करना चाहिए तब जाके अगर कुछ अच्छा हो इस दुनिया के साथ अभी क्योंकि मेरे साथ 2020 के पहले से इतना गंदा situation create हुआ है मैं अभी जाके थोड़ा सा चैन का सास ले रही हूँ I hope कि I make some change for you guys anyways तो आज का वीडियो यही तक था मैं नेक्स टाइए मिलूंगी बहुत जल्दी आप लोगों के साथ Bye I love you all and be positive Don't watch fairness video It doesn't matter for you because you are beautiful Bye